Hello friends, Minta Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ छोले। छोले की सब्ज़ी ये बहुत टेस्टी बनती है, बच्चे और बड़े सभी को पसंद होती है। छोले की सब्ज़ी आप चावल या पूड़ी के साथ खाइए, बहुत अच्छी लगती है, बहुत टेस्टी बनती है। छोले की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने आलू लिए, टमाटर, अदरक, लहसुन, मिर्ची, प्याज। छोले को हमने रात के भिगो करके रख दिया था और सुबह बना रहे हैं। अगर आप छोले बनाओ तो रात में ही भिगो करके रख दें पानी में। सुबह हमने अच्छे से उन्हें धुल लिया है। अब हम कुकर में छोले डाल देंगे और एक चम्मच नमक और एक गिलास पानी, तेज़पत्ता, बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च और दालचीनी डाल देंगे और अच्छे से उबाल लेंगे। छोले को हमें अच्छे से उबालना है। उबालने के लिए हम गैस में रख देंगे। अब हम मसाला पीस लेंगे। अदरक, लहसुन, प्याज का पेस्ट बना लेंगे, एक साथ बना लेंगे। छोले की सब्ज़ी तो आपने बहुत बार खाई होगी, पर अगर आप एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाना। ये बहुत आसान तरीका है छोले की सब्ज़ी बनाने का। बच्चों को तो बहुत पसंद होती है छोले की सब्ज़ी। अब हरी मिर्ची और टमाटर को एक साथ पेस्ट बना लेंगे। आलू को भी हमने उबाल करके रख लिया है। हमारे मसाला बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम एक कढ़ाई गरम करेंगे, उसमें दो बड़े चम्मच तेल डाल देंगे, एक चम्मच जीरा डाल देंगे, दो खड़ी लाल मिर्च डाल देंगे और अपना जो बना करके रखा था पेस्ट अदरक लहसुन प्याज का वो डाल देंगे और अच्छे से भून लेंगे जब तक हमारी प्याज गोल्डन नहीं हो जाएगी और पूरा तेल छोड़ देगी जब। अब हम मसाले डाल देंगे, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच मिर्ची। मिर्ची हमने बहुत कम डाली है, छोटी एक चम्मच। एक चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक कप पानी डाल करके मसाला पका लेंगे।
अब हम टमाटर की प्यूरी डाल देंगे, पीस करके रखी थी, और अच्छे से मिला देंगे। और एक चम्मच नमक डाल देंगे। नमक स्वाद अनुसार डालें, क्योंकि हमारे छोले में भी नमक डाला है, इसलिए हम ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे। हमें छोले का पानी नहीं निकालना है, वो भी साथ में डाल देंगे। और मैश करके आलू डाल देंगे। हमने तीन आलू लिए थे मीडियम साइज़ के। अब हम छोले डाल देंगे। छोले को अच्छे से उबालना है पूरी तरह से, जब मैश होने लगे छः या सात सीटी लगा दें आप, छोले अच्छे से उबल जाते हैं। अब हम एक गिलास पानी डाल देंगे और एक चम्मच अमचूर पाउडर डाल देंगे। और दो बड़े चम्मच छोले मसाला डाल देंगे। और अच्छे से मिला देंगे और पाँच मिनट तक और पका लेंगे। उसके बाद हम एक चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे अच्छे से मसल के। जैसे हमारी सब्ज़ी पक जाएगी उसके बाद हम एक चम्मच कटी हुई हरी धनिया पत्ती डाल देंगे और अच्छे से मिला देंगे। हमारी छोले की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। एक बोल में निकाल लेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।